हेलो एवरीवन, आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग एक नया वीडियो लेक्चर सीरीज लेकर के आ गए हूँ, एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं CG SET पेपर फर्स्ट के लिए Higher Education System. ये यूनिट नंबर 10 है आपका, पेपर 1 में अगर देखेंगे तो लास्ट यूनिट है ना Higher Education System के बारे में। तो इस वीडियो लेक्चर सीरीज में मैं करीब करीब 7 से 8 वीडियो लेक्चर सीरीज में वीडियो अपलोड करूँगा एक एक करके, जिसमें हम Higher Education System को डिटेल में एनालिसिस कर लेंगे और डिटेल में पढ़ लेंगे, है ना, जो हमारे CG SET exam के पॉइंट ऑफ व्यू से एक इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस पोर्शन से भी आपको 4 से 5 क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। जैसा कि हमने प्रीवियस ईयर के जो पेपर को एनालिसिस किया था 18 और 19 को, तो हमने देखा था कि 4 से 5 क्वेश्चन आपको Higher Education System से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। तो Higher Education System को हम पढ़ेंगे तो ये वीडियो लेक्चर आपको जैसे मैंने बताया कि 7 से 8 वीडियो लेक्चर सीरीज में हम इसको कंप्लीट कर लेंगे, जिसमें लास्ट वीडियो लेक्चर में हम लोग एमसीक्यू कर लेंगे, है ना, जिससे आपका होल प्रिपेयर हो जाएगा। तो इस चीज़ को हम लोग समझेंगे कि Higher Education System को हम पढ़ेंगे कैसे। तो देखिए, जैसे कि हम जानते हैं कि अगर इतिहास के बारे में बात करें, हम अपने पास्ट के बारे में बात करें, तो इसे इतिहास को जब पढ़ते हैं ना हम लोग, तो तीन भाग में बांट के पढ़ते हैं। प्राचीन इतिहास, है ना, प्राचीन इतिहास जो एंशिएंट हिस्ट्री हो गया, फिर मध्यकालीन इतिहास बोलते हैं जिसको, इसको बोलते हैं मिडिवल हिस्ट्री, और लास्ट में होता है मॉडर्न हिस्ट्री। मॉडर्न मतलब आधुनिक, आधुनिक, ठीक है, आधुनिक इतिहास। तो इन तीन पोर्शन में इतिहास को हम पढ़ते हैं, तो हम Higher Education System को भी इसी क्रम में पढ़ने वाले हैं कि प्राचीन इतिहास मतलब प्राचीन समय में, एंशिएंट समय में क्या-क्या डेवलपमेंट हुआ था उच्च शिक्षा को लेकर के, Higher Education System को लेकर के, शिक्षा व्यवस्था में लेकर के, है ना। उसके बाद हम मध्यकालीन देखेंगे, जिसमें मुगलकालीन और आपका ब्रिटिश वाला पोर्शन देखेंगे कि उस टाइम क्या-क्या डेवलपमेंट हुआ था, क्या-क्या रूल्स बने थे जो हमारे अभी भी, अगर अभी हम अपना देखें करंट के सिचुएशन में देखें तो, क्योंकि जो कुछ भी हम पढ़ते हैं ना, जो कुछ भी अभी हम करंट में हैं, है ना, जो अभी वर्तमान में हम हैं, ये कहीं ना कहीं हमारे प्राचीन या मध्यकालीन भारत की ही then है, इतिहास की देन है, है ना। वहीं से हम लोगों ने थोड़ा बहुत परिवर्तन करते करते आज यहाँ तक हम पहुँचे हैं। उसके बाद लास्ट में देखेंगे आधुनिक इतिहास, मतलब आधुनिक इतिहास में हम मेनली फोकस करेंगे। देखिए, मध्यकालीन इतिहास में हम कहाँ तक देखेंगे, बिफोर इंडिपेंडेंस, स्वतंत्रता के पूर्व तक। जब तक हमें इंडिपेंडेंस नहीं मिला था तब तक हम बिफोर मध्यकालीन वाले पोर्शन में देख लेंगे। आधुनिक वाले में क्या देखेंगे, पोस्ट इंडिपेंडेंस देखेंगे, मतलब स्वतंत्रता के बाद। तो स्वतंत्रता के जो बाद है, पोस्ट इंडिपेंडेंस है ना, ये, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है Higher Education System अगर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचे तो, क्योंकि मेन जो डेवलपमेंट है, जो भी यूजीसी हम पढ़ते हैं, जितने सारे हम लोग एजुकेशन जो संस्थाएं पढ़ते हैं, चाहे एनसीईआरटी हो, एससीईआरटी हो, जो भी है ना, ये सब कब हुआ है, ये पोस्ट इंडिपेंडेंस हुआ है। तब उसके बाद का जो रूल्स रेगुलेशन है, क्या क्या कमेटी बनी है, कौन कौन से कमीशन का गठन किया गया है, चाहे कोठारी हो, चाहे डॉक्टर राधाकृष्णन की कमेटी हो, तो इन सब कमेटी को जो मेन हम पढ़ते हैं, ये हम पढ़ते हैं पोस्ट इंडिपेंडेंस के बाद, स्वतंत्रता के बाद वाले जो हमारा जो रहेगा टॉपिक, 2-3 वीडियो लेक्चर के बाद आएगा वो, है ना, जो हम पढ़ने वाले हैं इस, इस वीडियो टॉपिक पे, ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। तो आधुनिक वाले पोर्शन को आप अच्छे से पढ़ेंगे, मतलब पोस्ट इंडिपेंडेंस टॉपिक को हम अच्छे से पढ़ने वाले हैं डिटेल में। तो आज वीडियो लेक्चर मेनली रहेगा प्राचीन काल में जो शिक्षा प्रणाली था, जो वेदों या उपनिषद के बारे में जो हम जानकारी हमें मिलता है, वेद जैसे ऋग्वेद, सामवेद हो गया, तो इन सब वेद के बारे में पढ़ते हैं कि जो प्राचीन भारत के टाइम पे है ना, प्राचीन इतिहास में जो प्राचीन कालीन जो टाइम था उसमें क्या-क्या शिक्षा को लेकर के कैसी व्यवस्था थी, क्योंकि इससे भी एक आध क्वेश्चन CG SET exam में पूछा गया है। 2018 2019 में हम देखें तो एक क्वेश्चन तो आया है ना, तो चार से पांच क्वेश्चन जो आएगा ना उसमें से एक आध क्वेश्चन आपको प्राचीन काल से देखने को मिलता है और थ्री टू फोर क्वेश्चंस आपको मेन पोस्ट इंडिपेंडेंस वाला को देखने को मिलता है। तो ये तो पढ़ना ही पढ़ना है पोस्ट इंडिपेंडेंस, जैसे कि मैंने बताया कि सात आठ वीडियो लेक्चर में हम पूरा कवर कर देंगे Higher Education System को, ठीक है। तो ये मैंने एक पॉइंट ऑफ व्यू बता दिया बेसिक जो होता है इसको। अब हम चलते हैं Higher Education System में, देखेंगे उच्च शिक्षा प्रणाली में हम देखेंगे प्राचीन काल में शिक्षा प्रणाली। इस जो प्राचीन काल में जो शिक्षा प्रणाली हम पढ़ने वाले हैं इसको मैं दो वीडियो लेक्चर में कंप्लीट करूंगा, फर्स्ट और सेकंड। तो ये हमारा फर्स्ट है, इसके बाद ही अगले दिन आपको क्या मिल जाएगा, सेकंड वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा। तो फर्स्ट और दो वीडियो लेक्चर में हम इसको कंप्लीट कर लेंगे प्राचीन काल में शिक्षा प्रणाली को, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अब देखते हैं हमारा, तो सबसे पहले हम समझते हैं प्राचीन काल में, देखिए सबसे पहले एक लाइन है स्वामी विवेकानंद जी का, उसको हम उससे स्टार्ट करते हैं। ज्ञान स्वयं में वर्तमान है, मनुष्य केवल उसका आविष्कार करता है। तो ज्ञान तो है, है ना, जो भी नॉलेज है वो पहले से है, हम बस उसको आविष्कार करते जा रहे हैं कि जो कुछ है हम उसको जान रहे हैं, यही क्या है हमारा, इसी को बोलते हैं शिक्षा, ठीक है। तो डॉक्टर राधाकृष्णन के अनुसार भी देखिए शिक्षा परिवर्तन का एक साधन है। शिक्षा क्या है, परिवर्तन का एक साधन है। तो ये दो कोर्स मैंने यहाँ पे लिया है, है ना, स्टार्टिंग के लिए। अब हम चलते हैं, अब हम देखो आप ये ध्यान में ये चीज रखेंगे कि प्राचीन काल की बात कर रहा हूं मैं, है ना, एंशिएंट टाइम की बात कर रहा हूं कि उस टाइम शिक्षा व्यवस्था कैसी थी, उसके बारे में हमें एक रफली नॉलेज होना चाहिए कि क्या व्यवस्था था, उसके अकॉर्डिंग हम क्या कर पाएंगे, एनालिसिस कर पाते हैं कि जब उस टाइम ऐसा था तो अब जाकर के वर्तमान में कितना परिवर्तन हुआ है, कहाँ हम थे और कहाँ हम अभी हैं, ये सब हमें पढ़ना रहता है, ठीक है। तो प्राचीन काल में देखते हैं सबसे पहले शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या था उस टाइम। शिक्षा का मुख्य उद्देश्य शिक्षार्थी के व्यवहार में वांछनीय परिवर्तन लाना, मतलब उसके चरित्र निर्माण की बात कर रहे हैं यहाँ पे, है ना। और शिक्षा शिक्षार्थी के व्यक्तित्व के सर्वांगीण विकास और उसमें स्वस्थ दृष्टिकोण एवं अच्छे संस्कार सम्मिलित करने में सहायक होती है। कि नॉर्मल हम यहाँ पर जो मुख्य उद्देश्य देख रहे हैं, नॉर्मल देख रहे हैं कि शिक्षा का क्या महत्व है। शिक्षा के माध्यम से ही संचित ज्ञान को आने वाली पीढ़ियों को हस्तांतरित किया जाता है। जब तक आपके पास शिक्षा नहीं होगा, ज्ञान नहीं होगा, आप आने वाली पीढ़ियों को क्या ज्ञान देंगे, है ना। तो इसलिए संचित ज्ञान को आने वाली पीढ़ियों में स्थानांतरित तभी कर पाएंगे जब हम शिक्षित रहेंगे। उच्च शिक्षा में जैसे सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, नैतिक, आध्यात्मिक विषय को समझने में सक्षम बनाती है। तो जो हायर एजुकेशन है, जब तक हमें हायर, अगर हम मान लो इलेवन पहली से लेकर के हम ट्वेल्थ तक पढ़ते हैं ना, बारहवीं तक है, तो नॉर्मल शिक्षा होता है। लेकिन जब तक हम, जब हम उच्च शिक्षा में आ जाते हैं, जब हम कॉलेज में आ जाते हैं, तो हमारी सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, नैतिक, आध्यात्मिक सभी विषयों को समझने में हमारी, हमें आसान होती है, हमें समझ सक्षम हम बन जाते हैं, ठीक है। शिक्षा समाज में विषमताओं को कम करने का भी एक साधन है। देखिए अमीर गरीब, है ना, ऊंच नीच जो भी हम पढ़ते हैं ना, इन सब की विषमताओं को दूरी आप किस बेस पे कर पाएंगे, आप शिक्षा के माध्यम से कर पाते हैं। देखे होंगे आप अभी, अब जैसा अभी CG SET exam को हम दे रहे हैं, है ना, तो इसमें CG SET exam को अगर क्लियर करना है तो यहाँ पर कोई गरीब अमीर या ऊंच नीच को यहाँ पे नहीं देखा जाता। जो अच्छे से पढ़ेगा, जो जो अच्छे से शिक्षा ग्रहण करेगा, जो अच्छे से समझेगा, उसका क्लियर होगा। यहाँ पर कोई अमीर गरीब के बेस पे तो आपका क्वालिफाई नहीं होगा। चाहे आप assistant Professor की बात करें, जो assistant Professor के एग्जाम होता है ये तो अमीर गरीब नहीं देखता ना। अब जो भी एग्जाम आप दे रहे हैं, कितना आपको उस, उसके बारे में नॉलेज है, कितना आपने शिक्षा लिया है, वही है। इसीलिए लिखा है विषमताओं को कम करने में, मतलब अलग अलग जो डिफरेंसेस हैं समाज में उसको कम करने का भी एक साधन है। तो ये सब नॉर्मल शिक्षा के उद्देश्य जो हम जानते भी हैं। ये वाला पॉइंट आप याद रखेंगे। अगला पॉइंट जो मैं बताने वाला हूँ, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा, यूनाइटेड नेशंस द्वारा शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता दी गई है, मतलब फंडामेंटल राइट्स के रूप में आपको बताया गया है। और भारत के संविधान के अनुच्छेद देखिए 45, अनुच्छेद 45 आपका है नीति निर्देशक तत्व, याद रखेंगे। अगर हम संविधान को पढ़ते हैं ना, कॉन्स्टिट्यूशन को, तो नीति निर्देशक तत्व है। नीति निर्देशक तत्व किसको बोलते हैं? ये एक राज्य और केंद्र के लिए एक एक क्या बोला जाए, guidance है, है ना, गाइड किया गया है कि आप कुछ कुछ जो यहाँ के नागरिक है, भारत के नागरिक हैं, उनके लिए ये व्यवस्था आपको करना है आगे फ्यूचर में। मतलब ये बाध्य नहीं था। नीति निर्देशक तत्व में जितने भी अनुच्छेद लिखा है वो सब ये बताता है कि आपको समाज में, समाज में लोगों के लिए, भारत के नागरिकों के लिए आपको ये आगे फ्यूचर में कदम उठाना है, और किसको, राज्य और केंद्र सरकार की बात करता है। तो निर्देश, नीति निर्देशक तत्व अनुच्छेद 45 में स्पष्ट रूप से निर्देशित है कि सार्वभौमिक, निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करना केंद्र और राज्य का संयुक्त उत्तरदायित्व है। तो देखो ये तो लिखा था नीति निर्देशक तत्व में, इसी को ध्यान में रखते हुए संविधान में संशोधन किया गया और अनुच्छेद 21 का जोड़ा गया है, जिसमें शिक्षा का अधिकार आपको दिया गया है। राइट टू एजुकेशन जो हम अभी देखते हैं, है ना, शिक्षा का अधिकार, तो इसमें किसमें संशोधन किया गया, तो भी पॉइंट आप याद रखेंगे। संविधान में, संविधान के अनुच्छेद कितना है, आर्टिकल नंबर कितना है, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन का या फिर ट्वेंटी वन ए अगर इंग्लिश में बोले तो। तो ये शिक्षा का अधिकार से संबंधित ये हमारा कानून हो जाता है, ठीक है, 21 का, ये आप याद रखना है। तो ये हो गया नॉर्मली संवैधानिक दृष्टिकोण से हमने देख लिया संविधान में क्या इसके बारे में प्रावधान किया गया है। अब हम चलते हैं, अब भारत में उच्च शिक्षा प्रणाली की उन्नति देख लेते हैं कैसे हुआ है, कब से। प्राचीन भारत की बात करें तो देखिए सबसे पहले लिखा ऐसे प्रमाण है कि यहाँ पे देखते हैं भारत में शिक्षा का उद्गम वैदिक युग से हुआ है। वैदिक, अब वैदिक युग का आप सिंपल से मीनिंग ये समझें कि उस टाइम वैदिक युग इसलिए बोला जा रहा है कि उस टाइम वेदों का विकास बहुत ही ज्यादा मात्रा में हुआ है। वेदों, वेद समझ रहे हैं, ऋग्वेद, सामवेद, उसके बारे में भी देखने वाले हैं नीचे हम लोग, है ना। तो वेद इसीलिए वैदिक युग कहा गया क्योंकि उस टाइम ज्यादातर निर्माण किसका किया गया है, वेदों का, जिसमें पूरे जितना डिटेल्स है, यंत्र है, मंत्र है, जो भी है, है ना, संस्कार है, कर्म है, सब उसमें लिखा होता था वेदों में। तो इसलिए उस युग को ही वैदिक युग बोला गया है। लगभग ये 500 से 600 ईसा पूर्व की बात है, 500 से 600 और ईसा पूर्व की बात है, है ना। देखो एक होता है ईसा, है ना, ईसा से आगे हम अभी हैं तो हम कहलाते हैं ईस्वी, इतना ईस्वी, और उससे पहले जो होता था वो कहलाता था ईसा पूर्व। अब ईसा, ये ईस्वी या जो भी ईसा जो जीरो है, इसको जीरो को क्या मानेंगे हम, जो क्रिश्चियन में जो मेन है उनका जो जन्म हुआ था उसको हम ईस्वी माना जाता है ना, जीरो माना जाता है। उससे पहले को भी अब इधर से कैसे होगा, छः सौ, पाँच सौ, चार सौ, तीन सौ, ऐसा होता जाएगा ना। उसके बाद जो अभी हम हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार से करके तभी दो हज़ार चौबीस जो चल रहा है तो ईस्वी कहलाएगा वो। इससे पहले वाला क्या कहलाता है, ईसा पूर्व कहलाता है, ठीक है। अब देख लेते हैं, अब इसको समझते हैं, हमारा फिर टॉपिक पे आते हैं ना। तो देखिए, अब प्राचीन साहित्य में जैसे वेद, ब्राह्मण, उपनिषद आदि का ज्ञान हमें प्राचीन ऋषियों के माध्यम से प्राप्त होता था। क्या वेद, ब्राह्मण, उपनिषद, बताऊंगा ये सब क्या चीज़ है अभी, है ना, किसके माध्यम से, ऋषियों के माध्यम से। दूसरा क्या, वैदिक युग से ही इसे प्रकाश का स्रोत माना गया है। इस पॉइंट को याद रखेंगे, वैदिक युग में ही शिक्षा का मेन महत्व को देखा गया है प्राचीन भारत के काल में। अगर क्योंकि वैदिक युग से पहले जो भी हमने जो प्राचीन भारत, हम जो प्राचीन इतिहास पढ़ते हैं, हम लोग एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ते हैं, तो वैदिक युग से पहले तो लोग कमाने खाने को सीख रहे थे। पहले आग जलाना सीखे, कैसे खेती करते हैं उसका सीखे, हल बनाना सीखे, है ना, लौह युगीन लोहे, लोहे से औजार बनाना सीखे। तब जा करके जब ये बेसिक नीड्स जो है, है ना, कपड़ा, रहने खाने का मकान जो बोलते हैं ना, बेसिक नीड्स जब कंप्लीट हो गया तब लोगों का ध्यान शिक्षा में गया है। तो जब इसीलिए प्राचीन भारत में पहला युग किसको कहा गया, वैदिक युग को कहा गया, जो शिक्षा के क्षेत्र में प्रकाश का स्रोत माना गया है, ठीक है। अब समझ में आ गया होगा। तो संसार का सबसे प्रथम विश्वविद्यालय देखो कब बना, सात सौ ईसा पूर्व, जो कि है तक्षशिला। इसको भी मैं सेकंड वीडियो लेक्चर में डिटेल में बताऊंगा तक्षशिला के बारे में, तो इसको याद रखिए आप, सात सौ ईसा पूर्व, ईसा से पहले, ईसा पूर्व तक्षशिला में स्थापित किया गया था और नालंदा विश्वविद्यालय चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में स्थापित किया गया था। मुझे पहले ही बता दिया हूँ कि जैसे यहाँ पर जीरो है, है ना, ये जीरो है, तो जो सात सौ बोला जाएगा वो पहले होगा, पहले सात सौ से, उसके बाद आएगा आपका चार सौ, लिखा है ना, चौथी इस शताब्दी लिखा है, शताब्दी मतलब सौ होता है, याद रखेंगे, है ना, सात सौ ईसा पूर्व और चौथी शताब्दी मतलब चार सौ वाली बात चल रहा है, तो सात सौ वाला ज्यादा पुराना होगा, फिर चार सौ वाला होगा, जैसे जीरो आ जाएगा ना, ईसा पूर्व खत्म होके ईसा आ जाएगा, फिर ईस्वी जो स्टार्ट हो जाएगा ना वो आपका जीरो वाला कम होगा, फिर इधर चार सौ, फिर इधर छह सौ, ऐसा होता जाता है, इतिहास की बात है, ठीक है। तो आप रफली एक आइडिया रख रख सकते हैं कि नालंदा विश्वविद्यालय और आपका ये जो तक्षशिला है, ये मतलब तक्षशिला ज़्यादा पुराना है नालंदा के कंपैरिजन में, ठीक है। यहाँ से ये क्लियर हमने कर लिया। जैसे कई भारतीय विद्वान जैसे चरक के बारे में पढ़ते हैं, सुश्रुत, आर्यभट्ट, भास्कराचार्य, चाणक्य, पतंजलि, वात्स्यायन आदि ने गणित, खगोल विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, चिकित्सा विज्ञान, वास्तुकला, ललित कला एवं यांत्रिकी प्रौद्योगिकी जैसे क्षेत्रों में ज्ञान के उद्गम और वृद्धि को योगदान दिया। ये सब किस टाइम के हमारे साइंटिस्ट हैं या किस टाइम के हमारे जो विद्वान हैं, ये ये वैदिक युग के विद्वान हैं, है ना, जिनके बारे में आज भी हम पढ़ते हैं।
अगला देखते हैं, भारतीय शिक्षा परंपरा में आत्मज्ञान के लिए शिक्षा गुरु शिष्य का पिता तुल्य संबंध, मतलब गुरु शिष्य परंपरा चलता था प्राचीन काल में। इस चीज को भी याद रखिए, हम जानते भी हैं कि गुरु शिष्य परंपरा चलता था। शिक्षा काल में ब्रह्मचर्य पालन का तपस्यामय जीवन, निःशुल्क शिक्षा तथा बौद्धिक स्वातंत्र आदि भावों को प्रधानता दी जाती। तो उस टाइम तो ब्रह्मचर्य रहते थे, है ना। शिक्षा मतलब गुरु के यहाँ जा करके शिक्षा पाना, जैसे गुरुकुल की बात हम करें, तपस्या के थ्रू शिक्षा पाना, ये सब निःशुल्क शिक्षा होता था उस टाइम, है ना। और ये बौद्धिक बुद्ध के मतलब बौद्धिक विकास के लिए बहुत ही अच्छा रहता था, भावों की प्रधानता होती थी। तो इस टाइम की शिक्षा प्रणाली की मैं बता रहा हूँ। तो प्राचीन भारतीय शिक्षा प्रणाली दुनिया की सबसे शिक्षा प्रणालियों के लिए विशेष रूप से एशिया और यूरोप के लिए प्रेरणा का स्रोत है। भारत का क्या है शिक्षा प्रणाली, एशिया और यूरोप के लिए यहाँ के विश्वविद्यालय में विदेशों से भी छात्र अध्ययन करने आते थे। और प्राचीन भारतीयों की दृष्टि से शिक्षा मनुष्य के सर्वांगीण विकास का साधन था। तो ये कुछ एक रफली हम लोगों ने समरी के फॉर्म में देख लिया, इंट्रोडक्शन के फॉर्म में देख लिया कि भारतीय शिक्षा प्रणाली को। अब कुछ और देख लेते हैं, कुछ लाइन्स है, जैसे सुभाषित रत्न संदोह में कहा गया है कि ज्ञान मनुष्य का तीसरा नेत्र है। ये लाइन को भी याद रख सकते हैं, आप लिख भी सकते हैं। ज्ञान मनुष्य का तीसरा नेत्र है जो उसे समस्त तत्वों के मूल को जानने में सहायता करता है तथा सही कार्यों को करने में विधि बताता है। ये हम भी जानते हैं, अगर ज्ञान है तो आपको तीसरा नेत्र के ही बराबर है। महाभारत में वर्णित है कि विद्या के समान नेत्र तथा सत्य के समान तप कोई दूसरा नहीं है। नास्ति विद्या समम चक्षु नास्ति सत्यमम से तपः, मतलब विद्या के समान कोई नेत्र और सत्य के समान कोई तप कोई दूसरा नहीं हो सकता है। ये कुछ पॉइंट्स हैं जो मैंने लिया है यहाँ पे, है ना। शिक्षा या विद्या को सदैव मोक्ष का साधन माना गया है, सा विद्या या विमुक्त। तो शिक्षा या विद्या को क्या माना गया है, सदैव मोक्ष की प्राप्ति के लिए आपको शिक्षित होना बहुत जरूरी है। अगर आप शिक्षित ही नहीं है तो आपको इस जीवन में रहने का कोई मतलब नहीं है, आप, है ना। तो अच्छे से अगर आप मोक्ष की प्राप्ति चाहिए आपको तो आपको शिक्षित होइए, विद्या आप ग्रहण कीजिए। विद्या ऐसा धन माना गया है जो व्यय करने पर भी बढ़ता है। ये इस लाइन को हमारे जीवन में भी हमें यूज करना है कि विद्या एक ऐसा धन है जिसको हम जितना खर्च करते हैं ना, हमारा उतना ही वो बढ़ते जाता है। मतलब हम दूसरों को अगर हेल्प करें किसी भी चीज़ को लेकर के, चाहे नोट्स हो कि किसी को समझाना है, तो विद्या हमेशा बढ़ता है। इस चीज़ को हम अच्छे तरीके से जानते हैं। As a teacher, as a professor, आप लोग भी प्रोफेसर बनने के लिए पढ़ रहे हैं तो आपको भी लोगों को सिखाना चाहिए, बताना चाहिए, ठीक है। यदि ब्राह्मण भी विद्या रहित है तो वह शुद्ध के समान है। देखिए, अगर ब्राह्मण में भी अगर विद्या नहीं है, इसका मतलब, मान लो ब्राह्मण है, इसका मतलब ये नहीं कि वो ज्ञानी है, है ना। ब्राह्मण है मतलब ऐसा नहीं कि वो सब चीज़ जानता है, वो वेदों को पढ़ पाता है। अगर उसमें विद्या है तभी वो ब्राह्मण है, अदरवाइज वो शुद्ध के समान है। विद्या से विहीन व्यक्ति वस्तुतः पशु तुल्य है, और विद्या विहीन पशु मतलब विद्या में जिस, जिसके में विद्या नहीं है, शिक्षा नहीं किया है, वो पशु की भांति है। तो ये नॉर्मल जो उस टाइम का थॉट प्रोसेस है वो अभी भी वो चीज़ फॉलो होता है। जो हमने जितना भी लाइन अभी ऊपर पढ़ा है वो अभी भी वो सब चीज़ें फॉलो होता है। अब हम देख लेते हैं उस टाइम के थोड़ा पद्धति को। तो ज्ञान को प्राप्त करने के मुख्यतः दो ढंग उस टाइम दिखाया गया था, जिसको बोलते थे पहला परा और दूसरा अपरा। तो परा क्या है, ऐसा ज्ञान जो हमें वेदों से प्राप्त होता है उसको हम परा वर्ड यूज करते हैं। तो इन सब हल्का हल्का आपको हल्का हल्का आपको याद रखना है ना। नॉर्मल आप पढ़ ले रहेंगे, नोट्स को मैं शेयर भी कर दूंगा, उतने में आपका अगर क्वेश्चन आता है प्राचीन कालीन टाइम से तो आपको थोड़ा आसानी हो जाएगा बनाने में। तो जैसे लिखा है यहाँ पे देखिए, ऐसा ज्ञान जो हमें वेदों से प्राप्त होता है जिसको उच्चतर ज्ञान माना गया है और आध्यात्मिक ज्ञान माना गया है, और अपरा होता है जो हमें जीवन से मिलता है। उस समय की बात है, प्राचीन काल की बात है ना। अगर हम वेद को पढ़ के हमें ज्ञान ले रहे थे, वेद को पढ़ पा रहे थे हम लोग, है ना, तब हम उसको परा वर्ड यूज कर रहे थे और उसको हम उच्चतर बोल रहे थे, हाई लेवल के, मतलब हायर एजुकेशन वाली बात होगी, है ना, आध्यात्मिक ज्ञान। और जो अपरा है जो हमें जीवन से मिलता है, जो उस टाइम के लोगों के द्वारा जीवन यापन करने से जो सीखते थे, उसको निम्न और धर्मनिरपेक्ष विज्ञान की संज्ञा दी गई है। तो इस चीज को आप याद रखेंगे, परा और अपरा। परा मतलब वेदों के ज्ञान, वेदों से प्राप्त, और अपरा मतलब जीवन से, ठीक है। तो शिक्षा व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक, आध्यात्मिक उत्थान का सर्वप्रथम साधक है, तो हमें पता ही है ना। अब हम देख लेते हैं, मूल रूप से प्राचीन शिक्षा प्रक्रिया में तीन बुनियादी चरण शामिल है। इस चीज को भी याद रखेंगे, तीन बुनियादी प्राचीन शिक्षा में। सबसे पहला है श्रवण। श्रवण मतलब होता है सुनना। तो श्रवण या श्रुति या श्रवण द्वारा ज्ञान प्राप्त करने की अवस्था। तो सुनकर जो हम ज्ञान प्राप्त करते हैं ना, वो क्या कहलाता था? देखो यहाँ पे क्या है, शिक्षा प्रक्रिया लिखा है ना, प्राचीन शिक्षा प्रक्रिया में तीन बुनियादी, तीन बुनियादी चरण शामिल थे। पहला, हम ज्ञान को सुन लेते थे, सुनने के बाद मनन, मनन है ना, यहाँ मनन का अर्थ है विद्यार्थी में संज्ञानात्मक योग्यता को विकसित करना। जब हम सुन लेते हैं ना, उसके बाद उसको हम स्वयं में विश्लेषण करते हैं, हम एनालिसिस करते हैं, तो उसको बोलते हैं मनन, ठीक है, मनन। और लास्ट में है निधि ध्यासन, है ना, निधि ध्यासन, जिसका अर्थ होता है सत्य की समझ और उसे वास्तविक जीवन में लागू करना। देखिए तीन चरण, पहला चरण अब ज्ञान को सुने, फिर उसका विश्लेषण किए, और लास्ट में है आप उसका अपने वास्तविक जीवन में लागू किए। यही तीन बुनियादी शिक्षा की प्रक्रिया है। अगर आप ये तीन चीज कर पा रहे हैं कि हमें कोई चीज पढ़ाया जा रहा है उसको हम समझ जा रहे हैं, समझने के बाद उसका विश्लेषण कर पा रहे हैं कि सही है कि गलत है, कि इसमें क्या परिवर्तन करना है, और लास्ट में उसको हम अगर लागू कर सके, अपने जीवन में उतार सके, तो क्या हो जाता है हमारा, यही शिक्षा के तीन बुनियादी चरण को हमें क्या होता था, फॉलो किया जाता था, ठीक है। वो अभी हमारे जीवन में भी होता है ये चीजें, है ना। अब आते हैं वैदिक शिक्षा के तहत शब्दों, पदों, अक्षरों के सही उच्चारण पर विशेष ध्यान दिया गया। वैदिक शिक्षा में तीन प्रकार के संसाधन जैसे गुरुकुल, परिषद, सम्मेलन के साथ जारी रही। सबके बारे में डिटेल में देखेंगे, गुरुकुल परिषद क्या होता है, सम्मेलन, है ना। और छात्र को पहला पाठ संध्या में बताया जाता था, गायत्री का पाठ कभी फिर से गायत्री पाठ कराया जाता था। तो गुरुकुल, परिषद, सम्मेलन ये सब क्या था, स्कूल का काम करते थे। तो भारतीय ऋषियों ने स्वयं को सुपात्र, समझदार और संसार और आध्यात्मिक शक्तियों के अध्ययन के लिए समर्पित किया। उनके अनुसार जीवन को भी, मतलब ऋषियों के द्वारा ही क्या किया, अपने आप को समर्पित कर दिया शिक्षा को लेकर के। ये नॉर्मल लाइन है। छात्रों का गुरुकुल में प्रवेश औपचारिक सम-, समारोह उपनयन, उपनयन का मतलब क्या होता है, दीक्षा द्वारा किया जाता था। छात्रों में गुरुकुल होता था तो क्या होता है, जैसे अभी फ्रेशर क्या बोलते हैं, स्टार्टिंग में ओरिएंटेशन प्रोग्राम होता है कॉलेजेस में, है ना, तो वैसे यहाँ पे उपनयन होता था, दीक्षा समारोह होता था। उपनयन समारोह आठ से बारह साल की आयु के बीच शुरू होता था, अब उसे अब ब्रह्मचारी वर्ड दे दिया गया है। तो आप देखो, इन सब चीज़ों को आप एक बार पढ़ेंगे, इन चीज़ को रटेंगे नहीं, ये चीज़ हमारा नॉलेज के लिए है और एक रफली हमें आइडिया हो जाएगा कि उस टाइम कैसा शिक्षा व्यवस्था थी।
रटना नहीं है, मैं पहले भी बोल रहा हूँ, रटना नहीं है, इस चीज को आपको नॉर्मल एक बार पढ़ लेना है बस। तो अपनी शिक्षा समाप्त करने के बाद एक ब्रह्मचारी गृहस्थ जीवन बनाने योग्य हो जाता था। महिलाओं के लिए भी उच्च शिक्षा की व्यवस्था थी, वे संगीत नृत्य सीखती थी एवं उन्हें उपनयन समारोह में गुजरना पड़ता था। उपनयन मतलब दीक्षा समारोह से उनको भी गुजरना पड़ता था। तो महिलाओं को भी महिलाओं के भी शिक्षा पे भी ध्यान दिया गया। प्राचीन शिक्षा में ऐसा नहीं है कि पूरा नेग्लेक्ट कर दिया गया है कि महिलाओं को नहीं पढ़ाया गया, महिलाओं को भी पढ़ाया गया है। कुछ कुछ चीज़ें उनको भी पढ़ाया जाता था, कुछ कुछ चीज़ें पुरुषों को भी या फिर लड़कों को भी पढ़ाया जाता था, बॉयज गर्ल्स में, है ना। अब हम देखते हैं चार प्रकार के वेद, जो वैदिक युग हम जो बोल रहे हैं ना, इन्हीं चार वेदों की वजह से बोल रहे हैं, इन्हीं चार वेदों से ही तो सब बने हैं। अभी हम समझेंगे डिटेल में, है ना। चार प्रकार के वेद हमने देखा है, तो उसमें काल के अनुसार हम देखें दो भाग में विभाजित किया गया। प्रारंभिक वेद जो कि 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व जब ऋग्वेद की रचना की गई थी। समझ में आ रहा है आपको? देखो अभी हमने तक्षशिला देखा 700 ईसा पूर्व में बना है, लेकिन उससे पहले रचना हो चुका है आपका 1500 से 1000 ईसा पूर्व के बीच रचना हो गया था किसका? आपका रचना हो गया प्रारंभिक वेदों का, जो ऋग्वेद जो बोला जा रहा है, है ना। तो इन्हीं वेदों को ही तो पढ़ाया जाता था, इन तक्षशिला विश्वविद्यालय के नालंदा विश्वविद्यालय जो भी है, किनको पढ़ाया जाएगा? वेद को ही पढ़ाया जाता था, क्योंकि वेद आप देख रहे हो वेद 1500 से सात एक हजार ईसा पूर्व, मतलब चार पांच सौ साल ईसा पूर्व आप ये सब वेद रचना हो चुका था ये सब, है ना। फिर जो विश्वविद्यालय खोला गया था, नालंदा हो के तक्षशिला हो के विक्रमशिला हो, जिसके बारे में हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, उसको इन्हीं वेदों को ही पढ़ाया जाता था। इन्हीं वेदों से ही तो ज्ञान लेकर के अलग अलग चीजें और परिवर्तित किया गया है, है ना, ज्ञान को आगे बढ़ाया गया है, ठीक है। अब पूर्व वेदांत की बात करें, प्रारंभिक और पूर्व करेंगे तो 1000 से 600 ईसा पूर्व में शेष वेदों की रचना, तो 1500 से 1000 के बीच किसका रचना हुआ है? ऋग्वेद का, और 1000 से 600 ईसा पूर्व के बीच बाकी तीनों वेद का रचना हुआ है। अब देख लेते हैं हम लोग एक एक करके सभी वेद को। तो सबसे पहला हमारा ऋग्वेद, तो ऋग्वेद को चारों वेदों में सबसे प्राचीन माना गया है। क्लियर? पहला क्वेश्चन आ सकता है, सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद। यहाँ सभी इंडो यूरोपीय भाषाओं और मानवता का सर्वप्रथम कार्य है, जिसमें सरल जीवन और उच्च विचार सम्मिलित है। ऋग्वेद एक सौ एक हजार अट्ठाईस भजनों का, सूक्तों का, या फिर भजनों का क्या है, सूक्त भी बोलते हैं ना, सूक्तों का क्या है ये संग्रह है। तो सबसे प्राचीन वेद है, है ना, इसमें सरल जीवन और उच्च विचार सम्मिलित है। अब आते हैं सामवेद। तो सामवेद का अर्थ क्या है? ऋग्वेदों के छंदों का संग्रह है। देखो ऋग्वेद के जो छंद है उसका संग्रह किसमें? सामवेद में है। यह गेय ग्रंथ है, मतलब गाने वाला शैली में इसको बनाया गया है। इसमें गान विद्या का भंडार या भारतीय संगीत का मूल है। अब देखो इस चीज से, ये भारतीय संगीत का मूल कहाँ से निकला है, तो आपको देखेंगे तो सामवेद में है। ऋचाओं के गायन के को ही साम कहा जाता है। तो जो ऋग्वेद में जो ऋचाएं लिखा गया है, जो श्लोक लिखा गया है ना, उसको गायन को ही साम कहा जाता है, इसलिए सामवेद नाम दिया गया है। मतलब ये ऋग्वेद को ही क्या है, एक बार एक प्रकार से देखा जाए तो ऋग्वेद को ही क्या है यहाँ पर विशेषताएं बताने वाला है, ऋग्वेद को ही एक्सप्लेन करने वाला है, ठीक है। अब आते हैं यजुर्वेद। इसमें गद्य और पद्य दोनों होते हैं, इसमें गद्य भी होंगे पद्य। सामवेद में क्या होगा, ओनली पद्य, मतलब गाना वाला चीज ही हो रहा है, गेय ग्रंथ है ये, है ना, मतलब समझ रहे हैं आप, छंदों का संग्रह है लेकिन गाने वाले टाइप में है। लेकिन इसमें यज्ञ कर्म की प्रधानता, जैसे यजुर्वेद में क्या है, गद्य और पद्य दोनों मिलेंगे आपको, और साथ में यज्ञ कर्म की प्रधानता, मतलब यज्ञ, यज्ञ जो होता है ना उसमें क्या क्या धर्म, धार्मिक उसका संस्कार है, क्या नियम है, कानून है, सब की प्रधानता यजुर्वेद में आपको देखने को मिलती है। यह गद्य मंत्रों का संग्रह है, जो यज्ञ में बैठते हैं तो जो भी हम लोग मंत्र यूज करते हैं उस टाइम के ब्राह्मण लोग, उस टाइम के जो भी जानकार लोग, उनका संग्रह किसमें मिलेगा आपको, यजुर्वेद में मिलेगा। लास्ट है अथर्ववेद, इसमें गणित, विज्ञान, आयुर्वेद, समाज शास्त्र, कृषि विज्ञान आदि अनेक विषय वर्णित है। कुछ लोग इसमें तंत्र मंत्र भी खोजते हैं, तो तंत्र मंत्र से भी रिलेटेड जो है, है ना, ये किसमें मिलता है आपको, अथर्ववेद में। यह वेद जहाँ ब्रह्म ज्ञान को उपदेश देता है वही मोक्ष का उपाय भी बताता है, इसलिए इसे ब्रह्मवेद भी कहा जाता है। तो यजु अथर्ववेद को ब्रह्मवेद, यजुर्वेद तो यज्ञ कर्म की प्रधानता की वजह से, सामवेद को भारतीय संगीत का मूल मतलब गाने वाली शैली में है ये, और ऋग्वेद तो सबसे प्राचीन ग्रंथ है जिससे ये सब चीज बना है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं जब ये सब ग्रंथ को लिखा गया है ना, ऋग्वेद हो गया, ऋग्वेद हो गया, सामवेद हो गया, यजुर्वेद हो गया, तो ये बहुत आसान नहीं थी इसको, इन सबको पढ़ पाना, है ना। अलग अलग शैली में लिखा था, संस्कृत में लिखा था ये, है ना, तो उनको पढ़ पाना आसान नहीं था। तो इन्हीं को आसान करने के, जैसे किसी भी चीज़ को, कोई बड़ा बुक है उसको हम आसान करने के लिए क्या करते हैं, समरी फॉर्म में लिखते हैं, उसका मेन मेन पॉइंट्स को हम लिखते हैं। जैसे मैंने इस जिस भी नोट से यूज़ किया है मैंने, है ना, जिस बुक से, उसका मैंने क्या किया, मेन मेन पॉइंट को यूज़ किया है, तो इसको अपना नाम दे दिया गया है ना। तो ऐसी सेम ये जो चारों वेद को स्टडी करने के लिए, आसान करने के लिए ना, उपनिषद लिखा गया। जो हम ऋचाएं बोल रहे हैं, सूक्त बोल रहे हैं, कि सूत्र बोल रहे हैं, धर्म, जैसे धर्म सूत्र यहाँ पे लिखा है, देखिए धर्म सूत्र लिखा है, ये सब क्या चीज है, ये धर्म सूत्र हो गया, उपनिषद हो गया, ये सब इसके छोटे रूप हैं। इन ग्रंथों को, है ना, इन वेदों को आसान करने के लिए अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग छोटा-छोटा पाठ लिखा गया, छोटा-छोटा छोटा-छोटा बुक लिखा गया, जिसका नाम है उपनिषद हो गया, कि धर्म सूत्र हो गया, सूत्र भी उसी को बोलते हैं ना, याद रखें, सूत्र, उपनिषद, आपके जो जैसे मैंने बोला सूक्त बोले, है ना, अलग-अलग श्लोक बोले, तो इन सबको लिखना ही क्या कहलाता है, हम उसको आगे अलग-अलग पढ़ेंगे। जब वैदिक साहित्य का प्रसार हुआ तो उनकी देखभाल के लिए कुछ विशेष सौहार्दपूर्ण संस्थानों की आवश्यकता हुई। इसने सूत्र साहित्य को सामाजिक आचरण के महान सिद्धांतों के साथ अस्तित्व में लाया, तो सूत्र के फॉर्म में ले आया है ना, जैसे पतंजलि योग न्याय गौतम, पतंजलि योग गौतम न्याय मीमांसा शास्त्र इसके ही उत्पाद माने। दर्शन शास्त्र में हम देखे हैं, है ना, न्याय शास्त्र होता है जो हम लोग पढ़ते हैं, है ना, बौद्ध से रिलेटेड पढ़ते हैं, उसमें हम लोग अलग-अलग दर्शन शास्त्र में अलग-अलग हम दर्शन के बारे में पढ़ते हैं ना, उसमें इन सब दर्शन को ज्ञान कहाँ से मिला, जो हमें दर्शन दार्शनिक जो लोग हैं उनको ज्ञान भी कहाँ से मिला, तो उनको इन्हीं चार वेदों से मिला, मतलब वेदों से ही, वेदों से, उपनिषदों से, धर्म सूत्रों से इनको ज्ञान मिला, उसको फिर लोगों तक इन्होंने पहुंचाया, ठीक है। क्योंकि डायरेक्टली लोगों के द्वारा जो नॉर्मल जीवन में जो जी रहे थे लोग, उनके द्वारा इन सब वेदों को पढ़ पाना उतना आसान नहीं था, क्योंकि इनको पढ़ने के लिए आपको विद्वान होना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके अलावा जीवन के उचित मार्गदर्शन के लिए स्मृति भी लिखा गया। देखिए स्मृति जो लिखते हैं हम लोग, स्मृति लिखा गया, सूत्र काल को ही क्या बोलते हैं, उपनिषद काल भी कहा जाता है। तो इस चीज को भी मैंने बताया है कि सूत्र काल क्या है, आपके उपनिषद काल है, ठीक है। तो अब एक चीज और देख लेते हैं हम इसमें, बुद्ध भगवान बुद्ध जब थे उस टाइम भी बड़े पैमाने पर शिक्षा की आवश्यकता का एहसास महसूस हुआ, उन्होंने बहुत कुछ ध्यान दिया। तो बौद्ध धर्म की शिक्षा प्रणाली में अध्ययन के लिए मुख्य विषय को पिटक कहा जाता था। क्या बोला जाता था? पिटक। तो बौद्ध धर्म के तीन पिटक थे, सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। तो इस चीज को याद रखेंगे, मतलब जो भी गौतम बुद्ध जी ने, जो भगवान बुद्ध हैं जो है ना, उनके द्वारा जो भी उपदेश दिया गया है उसको तीन पिटक में लिखा गया है, पूरे जो उपदेश को, सुत्त, विनय और अभिधम्म, तीन तीनों को आप याद रखेंगे, है ना, नॉर्मल अगर आपसे पूछा जाता है तो। अब ललित विस्तार और महावस्तु जैसी बौद्धिक साहित्यिक रचनाएं विभिन्न प्रकार की लिपियों में लिखी गई है और सभी संप्रदाय के लोगों के लिए अध्यापन की समान योजना थी। देखिए तो बौद्ध धर्म और जो जैन धर्म है, इसमें सबसे बड़ी खासियत बात यही है कि ये लोगों के साथ भेदभाव नहीं किया है, जाति भेदभाव नहीं किया गया है, सभी लोगों को मौका दिया गया। क्योंकि बौद्ध धर्म और जैन धर्म का जो उदय है, जो फॉर्मेशन का जो मेन मोटिव था वो यही था कि जो सबसे पहले क्या होता है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, ये सबको ब्राह्मणों के द्वारा ही इनका पठन पाठन किया गया, मतलब पढ़ने के लिए दिया गया है ना। गरीब लोग को ये सब नहीं पढ़ने दिया जाता था, उनके लिए नहीं था। तो इन्हीं को बौद्ध धर्म जैन धर्म में जो भी उपदेश देने के लिए जो भी महावीर स्वामी हो गए कि गौतम बुद्ध जी हो गए, इन्होंने क्या किया, इन्हीं वेदों को आसान किया और सभी लोगों के लिए ओपन कर दिया। मतलब गरीब हो अमीर हो, आप सब लोग उस चीज़ों को अध्ययन कर सकते हैं। यही सबसे बड़ी इनकी खासियत थी कि समाज में जो जाति प्रथा थी, जो वर्ण प्रथा थी कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र, वैश्य करके, इन सब के लिए ओपन कर दिया, सब ज्वाइन कर सकते थे बौद्ध जैन धर्म को और उनके हिसाब से लोग शिक्षा प्राप्त कर सकते थे। ठीक है, तो अध्ययन के लिए अन्य विषय कानून जैसे कि धर्मशास्त्र लाया, अंक गणित, नैतिकता, कला, वास्तुकला के लिए शिल्प कला, हमने सैन्य के लिए धनुर्विद्या, प्रदर्शन कला आदि, ये सब अलग अलग कोर्स चलाते थे, है ना। अब देखते हैं उस टाइम की उपाधियां क्या थी, परीक्षा और एक रफली जो मैंने मुझे बुक से मिला उसके अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ। उपाधियां, जैसे एग्जाम होता है तो हमें सर्टिफिकेट मिलता है, उस टाइम क्या मिलता था, तो सर्वप्रथम गुरु मौखिक रूप से, उस टाइम क्या होता था, गुरु जो है अपने शिष्यों से मौखिक रूप से पूछता था पढ़ा करके, फिर क्या करता था, विद्वानों के सभा में लेके जाता था उसको, उससे क्वेश्चन विद्वानों के द्वारा पूछा जाता था। अगर उनको लगता था कि इन्होंने उतनी विद्या प्राप्त कर ली, मतलब एग्जाम है समझ लीजिए, मौखिक एग्जाम होता था, लिखित एग्जाम नहीं होता था, विद्वानों के सामने क्वेश्चन पूछा जाता था, तो अगर वो बता लेता था तो उनको सफल घोषित कर देते थे। तो उन्होंने देखिए, अगर वो बारह वर्ष का पाठ्यक्रम किया है, एक वेद का अध्ययन कर लिया है तो उसको स्नातक बोल देते थे, मतलब ग्रेजुएट बोल देते थे। और जब चौबीस वर्ष का पाठ्यक्रम कर लिया और दो वेद का अध्ययन कर लिया तो उसको वसु बोलते थे। और छत्तीस वर्षीय पाठ्यक्रम कंप्लीट करे या फिर किन्हीं तीन वेदों का अध्ययन कर ले तो उसको रुद्र बोलते थे। और चारों वेदों का जो अध्ययन कर ले उसको आदित्य कहलाता था, जो अड़तालीस वर्षीय मतलब बारह चौक मतलब चार साल का कोर्स अगर वो करता था। तो एक रफली है ये, ये सब क्वेश्चन तो नहीं पूछा जाएगा, बट हमें जानकारी के लिए थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। अब हम देखते हैं शिक्षा के मेन उद्देश्य है। इससे क्वेश्चन आ सकता है कि चार पांच पॉइंट दे देंगे, इसमें शिक्षा के कौन कौन से उद्देश्य हैं, क्योंकि ये टीचिंग एप्टीट्यूड से भी कनेक्ट हो जाता है शिक्षा का उद्देश्य। ठीक है, तो देखते हैं सबसे पहले प्राचीन शिक्षा का चरित्र निर्माण में योगदान। तो प्राचीन शिक्षा जो मेन फोकस होता था उनका चरित्र का निर्माण, आपका चरित्र को बहुत अच्छे से होना चाहिए, आपके स्वभाव बहुत अच्छे, व्यवहारिक जीवन होना चाहिए, इसके निर्माण पे बहुत ज़्यादा योगदान देते थे। जैसे लिखा है चरित्र निर्माण को भारतीय शास्त्रों में बहुत अधिक महत्व दिया गया।
अब उसके बाद है चरित्र एवं आचरण से हीन व्यक्ति की सर्वत्र सर्वत्र निंदा की गई है। तो जो चरित्रहीन है मतलब जो जिनका चरित्र अच्छा नहीं है, जिनका आचरण अच्छा नहीं है, वो उनको हमेशा निंदा ही देखने को मिलता है, मतलब उनको सम्मान नहीं मिलता है समाज में। तो सभी वेदों का ज्ञाता विद्वान भी सच्चरित्रता के अभाव में श्रेष्ठ नहीं। मैं बोला ना, जो कितनों वेदों के भी ज्ञाता रहे अगर लेकिन उनका चरित्र भी सही नहीं है ना, तो भी क्या है, वो श्रेष्ठ व्यक्ति नहीं हो सकता। तो चरित्र निर्माण पे विशेष रूप विशेष रूप से योगदान दिया है, है ना, प्राचीन शिक्षा की बात करें तो। दूसरा है संपूर्ण व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास, मतलब व्यक्ति का हर तरफ से चहुमुखी जो बोलते हैं चतुर्मुखी विकास होने का फोकस किया गया। जैसे उनको हर तरफ से ट्रेनिंग दिया गया, जैसे लिखा है प्राचीन शिक्षा एक उद्देश्य शिक्षार्थी को व्यक्तित्व के विकास का पूरा अवसर प्रदान करना था। प्राचीन शिक्षा पद्धति में विद्यार्थी के बौद्धिक विकास के साथ साथ शारीरिक विकास का भी पूरा ध्यान रखा गया। जैसे आत्मसम्मान, आत्मविश्वास, आत्मसंयम होना, विवेक शक्ति, न्याय शक्ति आदि गुणों का उदय होता था, जो व्यक्तित्व को विकसित करने में सहायक होते। सर्वांगीण विकास की बात करता है। थर्ड पॉइंट देखते हैं, नागरिक तथा सामाजिक कर्तव्यों का बोध कराना, मतलब आपके क्या क्या कर्तव्य इसके बारे में भी बताया जाता था प्राचीन शिक्षा में। जैसे कि सत्य बोलना, धर्म का आचरण करना, अपने परिश्रम या स्वास्थ्य में आलस न करना, मतलब लगातार मेहनत करना, अध्ययन अध्यापन के कर्तव्यों की उपेक्षा न करना, मतलब पढ़ भी रहे हो और पढ़ा भी रहे हो तो उसकी उपेक्षा न करें, उसकी इज्जत करें। माता पिता, आचार्य, अतिथि का सम्मान, है ना, पारिवारिक जीवन में सम्मान बहुत जरूरी है। लोगों का हम जितना सम्मान देंगे उसके अकॉर्डिंग हमें भी सम्मान मिलेगा। जो कुछ भी दान करना है वो दयालुता से करना है, मतलब ये सब पॉइंट है जो हमें फोकस होकर पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद है सामाजिक प्रसन्नता तथा कौशल वृद्धि। देखिए आप प्रसन्न तो रहें, आप अपने आप में खुश भी रहें, साथ ही साथ आप में कौशल की वृद्धि, मतलब आप में स्किल्स डेवलपमेंट भी होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी। तो अपने अपने कर्मों में रत मनुष्य ही सिद्धि को प्राप्त करता है। मतलब जो आपको काम दिया गया है, जो आपको जो आपको एक अनुवांशिक या बोलते हैं ना वंशानुगत, मतलब वंश आपको जो पीढ़ियों से जो मिला आ रहा है। देखिए प्राचीन शिक्षा में बात करूँ तो चार वर्ग में बटा था समाज, तो हर वर्ग का अपना एक काम था। जैसे ब्राह्मण का काम था वेदों का अध्ययन करना, कर्मकांड पूजा पाठ कराना, क्षत्रिय लोगों का राजा थे तो उन लोग अपना सैनिक जो चीज़ें हैं वो सब मेंटेन करते थे। उसके बाद शूद्र होते थे जो व्यापार को देखते थे, वैश्य होते थे जो फोर्थ लेवल पे काम करते थे, है ना, उससे नीचे लेवल पे, तो सबका अपना काम था। तो इनके जो वेदों में जो शिक्षा व्यवस्था में भी ऐसी थी कि सब अपने काम को अच्छे से करें, इस पर बहुत फोकस किया जाता था। कार्य विभाजन के द्वारा विभिन्न शिल्पों और व्यवसायों में लोगों की निपुणता प्राप्त करने लगे, जिससे सामाजिक प्रगति को बल मिला और समाज में संतुलन भी बना रहा। अगर सब अपना अपना काम नहीं करेंगे, सब एक दूसरे के काम को छीनेंगे तो नहीं हो सकता ना। हाँ, लेकिन आपके में अगर वो टैलेंट है, आपकी में उतनी योग्यता है, तो आप काम को कर सकते हैं और अच्छे तरीके से कर सकते कर सकते हैं, तो जरूर आप उस काम को करिए और अच्छा तरीके से करके दिखाइए। अगला है संस्कृति का संरक्षण तथा प्रसार। तो हमारी संस्कृति को संरक्षण भी बहुत जरूरी थी और उसका प्रसार भी बहुत जरूरी था। तो ये शिक्षा का मेन उद्देश्य था कि हमारी संस्कृति का संरक्षण हम करें और उसका प्रचार प्रसार भी करें। तो शिक्षा संस्कृति के परीक्षण तथा परिवर्धन का प्रमुख साधन है। अगर हम संस्कृति का संरक्षण करना है कि हमारी संस्कृति के बारे में किसी को बताना है, तो सबसे बेहतरीन साधन क्या हो सकता है? हमारा शिक्षा ही है सबसे बेहतरीन साधन, ठीक है। उसके बाद है निष्ठा तथा धार्मिकता का संचार करना। मतलब शिक्षा पद्धति भी धर्म से प्रभावित थी, इसमें विद्यार्थियों में निष्ठा धर्म, धार्मिकता की भावना जागृत करना था। मतलब निष्ठा मतलब ईमानदारी, वो आपको अपने धर्म के प्रति भी जागरूक होना बहुत जरूरी थी। तो ये सब भावनाएं उनमें विकसित करना भी एक प्रकार से इनका क्या था, शिक्षा का मुख्य उद्देश्य था। तो ठीक है, ये हमने शिक्षा से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स हम लोगों ने देखा, जिसमें वेदों के बारे में हमने देख लिया है ना, चार वेद के बारे में आप नॉलेज रखेंगे, उस टाइम की शिक्षा पद्धति क्या थी, शिक्षा की प्रक्रिया क्या थी, हम देख लिए, ज्ञान प्राप्त करने के दो ढंग थे उसको मैंने बता दिया। तो ये हमारा एक रफली ये इंट्रोडक्शन वीडियो हो गया कि इसको प्राचीन शिक्षा पद्धति को लेकर के। इसके बाद वाले वीडियो लेक्चर में हम इसके आगे पोर्शन को पढ़ लेंगे, जिसमें टीचर कैसे होते थे उस टाइम, कि उस टाइम शिक्षा व्यवस्था कैसे थी, विद्यालय की जगह जैसे आजकल स्कूल कॉलेजेस उस टाइम क्या होते थे, और साथ में साथ हम कुछ जो विश्वविद्यालय है उस टाइम के जो फेमस है उनके बारे में जानकारी ले लेंगे, ताकि हमारे इस पॉइंट जो प्राचीन शिक्षा प्रणाली से अगर एक आध भी क्वेश्चन आता है ना तो क्वेश्चन हमसे बन जाना चाहिए। ठीक है, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में इसको शेयर कर दें। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में इसी टॉपिक के साथ Higher Education System में। धन्यवाद।